Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में आप देखेंगे भारत के दबंग वकील Nazia Elahi Khan जी का धमाकेदार इंटरव्यू। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
गांधी जो अब पार्लियामेंट में लीडर ऑफ अपोजिशन की हैसियत रखते हैं, वो पित्रोदा, सैम पित्रोदा के पास इसलिए जाते हैं और उनको गुरु इसलिए मानते हैं, उनसे भिक्षा इसलिए लेते हैं ताकि गाहे बगाहे चाइना का, जापान का और pakistan का टूल किट आराम से भारत के विरोध में इस्तेमाल किया जा सके। कानून को सख्त करना पड़ेगा और जितने भी इमरजेंसी के वक्त में जिन आर्टिकल्स के साथ छेड़छाड़ करके इन टेररिज्म और जंगजू और जिहादी माइंडेड को उत्साह दिया गया है, उसको ठीक से अमेंड करके इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। और जितनी एनर्जी ज्ञानवापी मस्जिद के लिए हेयरिंग सुनने के लिए the honourable Supreme Court of India दिखाता है, वही एनर्जी दिखाना पड़ेगा इस राष्ट्र की सुरक्षा के लिए। एक प्रक्रिया Congress वाले की बता दीजिए कि उन्होंने ये कहा हो कि असदुद्दीन ओवैसी ने गलत किया है, संविधान की विरोधिता की है। चाइना के रंग का लाल संविधान लेकर के Rahul Gandhi जी अंग्रेजी में शपथ तो ले लिए, बिल्कुल ले लिए अंग्रेजी में, लेकिन क्या उन्होंने उसी संविधान को बचाने के लिए जो बार बार ड्यूरिंग इलेक्शन से लेकर अब तक वो कह रहे हैं कि वो संविधान बचाएंगे, क्या उस संविधान का हवाला दे करके उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी के विरोध में बात किया? उन्होंने कहा कि ओवैसी ने बहुत गलत किया है और हमारी पार्टी भी इस पर कुछ ना कुछ स्टेप लेगी, लीगल एक्शन लेगी? नहीं कहा, क्योंकि उनके दिल में फलस्तीन से मोहब्बत है।
इंडियन ओवरसीज Congress के अध्यक्ष बन गए हैं और चुनाव से कुछ पहले ही उनको उनके पद से, पार्टी से हटाया गया था। एक बार फिर से वापसी किस तरह के संकेत देती है आपको, किस तरह से इसको ले रही है?
सबसे पहले तो अंबर, मुझे ये बात बताएं आप कि आप अपने नाम से कितनी मोहब्बत करती हैं?
नाम इंसान की पहचान होता है, नाम ही से हम पहचाने जाते हैं, हमें कोई एड्रेस करता है, बुलाता है, तो आपको जैसे मैं नाज़िया बुला रही हूँ, आप मुझे अंबर बुला रही हैं, तो हम एक दूसरे को रिस्पॉन्स दे पा रहे हैं। अदरवाइज मैं बोलती ओ सफेद कुर्ते वाली, लाल बिंदी वाली, या आप मुझे कहती काले कोट वाली, व्हाटएवर, मतलब एक नाम इंसान की पहचान होता है, ठीक है।
अच्छा अंबर, अगर आपको कोई Amber Zaidi बोले या मुझे Nazia Elahi Khan बोले, हमें आपत्ति नहीं होती है, बल्कि हमारे पूरे नाम से भी अगर हमको पुकारा जाता है तो हम बहुत प्राउड फील करते हैं, क्योंकि अपने नाम से हमारी पहचान होती है।
तो नाम एब्सोल्युटली।
सैम पित्रोदा वो हैं जो अपने नाम को भी पसंद नहीं करते हैं, सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा जिनका पूरा नाम है, और क्योंकि उनके नाम में गंगा और राम है, इसलिए उन्होंने अपना नाम सैम पित्रोदा कर दिया है। इतनी घृणा है उनको गंगा और राम से कि उन्होंने अपना नाम सैम पित्रोदा किया है। और बजाफ्ते सत्यनारायण गंगाराम को हटाने के लिए उन्होंने काफी खर्च भी किया है गूगल पर, ताकि उनका नाम जो पहले से चला आ रहा है गूगल पर सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा, वो हट करके सैम पित्रोदा वाली सारी न्यूज और सारी चीजें गूगल पर या विकिपीडिया पर रह जाए। ऐसा व्यक्ति जो ड्यूरिंग इलेक्शन, मुझे याद है कि मैं उस वक्त हैदराबाद में थी और वहां पर एक न्यूज बहुत हाईलाइट हुई थी पूरे पूरे भारत में ड्यूरिंग इलेक्शन कि सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा ने हम तमाम लोगों को, भारतवासियों को अलग अलग देशों में बांटने की कोशिश की है। जो बहुत गोरे हैं उनको अमेरिकन बोल दिया है, जो डस्की हैं, ब्लैक हैं, उनको अफ्रीकन बोल दिया है, जो हमारे नॉर्थ ईस्ट के भाई बहन हैं उनको उन्होंने चाइनीज बोल दिया, जो बहुत शार्प फीचर के हैं उनको उन्होंने मिस्र का बोल दिया, तेहरान का बोल दिया। और ऐसे व्यक्ति जिन्होंने इंदिरा गांधी या राजीव गांधी के जमाने में टेक्नोलॉजी लाने के लिए उन्होंने भारत का विरोध किया था, उन्होंने समझाया था गांधी परिवार को कि भारतवासियों को टेक्नोलॉजी से इतना नजदीक मत कीजिए, नहीं तो उनको अकल और समझ आ जाएगी। जो हमेशा इस बात की कोशिश में लगे रहे कि कैसे चाइनीज टूल किट और विदेशी टूल किट को भारत में लगा करके रखना है और भारत का बुरा करते रहना है। अंबर, मुझे एक सेकंड के लिए भी, हालांकि मैं बहुत एक्टिव भारतीय जनता पार्टी की पॉलिटिक्स में हूँ और कभी भी जिंदगी में भी किसी बड़े प्रोफाइल के लालच में मैं किसी भी पार्टी को चेंज नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि मेरे जो सोचने समझने का तरीका है, मैं हार्डकोर भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता हूँ और मुझे राइट विंग के थॉट्स ही सही लगते हैं, पसंद आते हैं। तो मैं किसी और पार्टी में अगर किसी बड़े प्रोफाइल पर जाऊंगी तो हो सकता है बड़ा प्रोफाइल मिल सकता है, लेकिन मेरी सोच और समझ बूझ को कोई पसंद नहीं करेगा। अब ऐसे में इतने हार्डकोर बीजेपी होने के बावजूद भी जब इंडिया अलायंस को और विपक्षी दल को एक अच्छी संख्या, एक अच्छे नंबर मिले वो, और जनता ने उन पर विश्वास करके इंडिया अलायंस को बहुत अच्छे से एक भारी नंबरों से जिताया, और जब पार्लियामेंट के अंदर विपक्षी दल बहुत स्ट्रांग होता है तो जिनकी सरकार बनी हुई होती है उनको समझ में आता है कि अब कुछ फ्रूटफुल बातें होंगी, डिबेट होगा तो भी फ्रूटफुल होगा, कन्फ्रंटेशन होगा तो भी फ्रूटफुल होगा, आर्ग्यूमेंट होगा तो भी फ्रूटफुल होगा, कॉन्वर्सेशन होगा तो भी फ्रूटफुल होगा, ऑप्टिमिज्म होगा तो भी फ्रूटफुल होगा, क्रिटिसिज्म होगा तो भी फ्रूटफुल होगा। अब ऐसे में लीडर ऑफ अपोजिशन पार्लियामेंट, 18वीं लोकसभा के अंदर leader of opposition Rahul Gandhi बनने के बाद उन जनता की जुबान अंदर ना बोल करके पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा को फिर से Congress का चीफ बना डाला। और आप देखिए ड्यूरिंग इलेक्शन जब भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी बहुत सारे इंटरव्यूज कर रहे थे तो उन्होंने ये बात कह दिया था कि इलेक्शन के दौरान में सैम पित्रोदा ने भारतवासियों को तोड़ने की कोशिश की है, इसीलिए Congress ने अभी उनको साइड किया है, पर जैसे ही इलेक्शन खत्म होगा उनको वापस बुलाया जाएगा। और देखिए उनकी बात सच हो गई। और यही हुआ कि as a LOP, leader of opposition inside the parliament Lok Sabha, कोई भी एक महत्वपूर्ण गौर तालाब विपक्षी दलों की तरफ से नहीं आया, या जनता की आवाज बन करके उन्होंने उन जनता के कार्यों को पूरा नहीं किया जिस जनता ने इंडिया अलायंस को वोट करके एक भारी नंबर में पार्लियामेंट के अंदर भेजा। अब जैसे रात गई बात गई होती है, वैसे ही Congress के लिए होता है इलेक्शन गया वायदा भी तेल बेचने गया। चाइना के रंग की लाल डायरी लेकर के कॉन्स्टिट्यूशन की दुहाई देने वाले, दादी इंदिरा के जमाने में इमरजेंसी लगाने वाले परिवार आज संविधान को बचाने की बात कर रहे हैं, जिसने 42 आर्टिकल्स को ऐसे तोड़ा और मरोड़ा था। और इमरजेंसी के दौरान जिस हिसाब से विपक्षी दलों, जो उस वक्त विपक्षी दल थे, उनके साथ जो अत्याचार किया था, प्रेस मीडिया बंद कर दिए गए थे, रेडियो बंद कर दिया गया था, लोकसभा राज्यसभा जो चैनल चलता था उसको बंद कर दिया गया था, साधु स्लॉटर करवाया गया था, सिखों का नरसंहार करवाया गया था। उसके बाद फिर कंटिन्यूअसली जेनोसाइड का सिलसिला चलता रहा। और इमरजेंसी के वक्त में विपक्षी पार्टीज को इसलिए जेल भेजा जाता था क्योंकि वो विपक्षी हैं, और पार्लियामेंट में अकेले बैठ करके संविधान को तोड़ मरोड़ करके मुसलमानों को जंगजू बनाने की प्रक्रिया और मजबूत करवाई गई थी। ये बात 42 अमेंडमेंट को अगर देखा जाएगा तो वो साफ समझ में आ जाएगा। अब अमेरिका में रहने वाले सत्यनारायण गंगाराम पित्रोदा Rahul Gandhi के गुरु, और ऐसे वैसे गुरु नहीं है, मतलब सही गुरु है। अब हम लोग हमेशा सोचते हैं कि आखिर ऐसी क्या वजह है कि अंबर ज़ैदी इतना खूबसूरत कंटेंट लेकर के अपने यूट्यूब चैनल को चला रही हैं, पर इतना वायरल नहीं हो रहा है, इतना हाईलाइट नहीं हो रहा है। लेकिन जर्मन में बैठा हुआ एक जर्मनी कॉकरोच भारत के प्रधानमंत्री को डिक्टेटरशिप बोल देता है, मतदान करने के लिए भारत नहीं आता है, उसके बाद फिर बहुत सारी झूठी अफवाह फैलाता है, उसके बाद फिर मुसलमानों के इस्लाम की बात को भी गलत सलत बताता है और एक घंटे में उसके व्यूज 1 मिलियन चले जाते हैं। तब मैंने इसको रिसर्च में डाला और जब रिसर्च में डाला तो एक बहुत पुरानी नेशनल न्यूज चैनल की एंकर जो अब यूट्यूब चलाती हैं उनको मैंने देखा। उनको जब देखा तो मुझे पता चला कि वो मोदी जी के ऊपर कटाक्ष कर रही हैं और कह रही हैं कि 17.9 मिलियन रखने वाले मोदी जी का व्यूज 3000, 4000, 5000 यूट्यूब पर आता है, जो मोदी जी का पर्सनल यूट्यूब चैनल है। लेकिन राहुल गांधी जो सिर्फ 3.1 मिलियन के व्यूअर्स रखते हैं, उनके व्यूज जो है वो 3-3 मिलियन, 4-4 मिलियन, 5-5 मिलियन, 8-8 मिलियन पे चले जाते हैं। तब मुझे समझ में आया कि आखिर जर्मनी कॉकरोच ध्रुव राठी को कौन इस्तेमाल कर रहा था और वो किसका टूल किट था। उसके बाद समझ में आया कि आखिर राहुल गांधी बीच बीच में गायब होकर के कहाँ चले जाते हैं और फिर गायब बगाए कुछ तस्वीरें आती हैं कि वो चाइना के उन लोगों से मिलते हैं जो देश का, हमारे भारत देश का बुरा करना चाहते हैं।
तो आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और अंबर ज़ैदी और Nazia Elahi Khan जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा। और इस वीडियो में आपको जानने को तो मिल ही गया होगा कि Congress Rahul Gandhi के गुरु सैम पित्रोदा को वापस ले आई है। हाँ जी, वही सैम पित्रोदा जो इलेक्शंस के टाइम पे ये कहते थे कि जो नॉर्थ इंडियंस हैं वो अरब की तरह दिखते हैं, जो नॉर्थ ईस्टर्न है वो चाइनीज की तरह दिखते हैं और जो साउथ इंडियंस हैं वो अफ्रीकन की तरह दिखते हैं, यानी कि वो पूरे इंडिया को विभाजित करना चाहते थे। और उस टाइम Congress ने पाखंड रचा और सैम पित्रोदा को हटा दिया, पर अब Congress वापस उनको चीफ बना के ले आई है। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त और नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।